Dawood कनेक्शन में नवाब का बेड़ा गर्क।
लेकिन डरेंगे नहीं, लड़ेंगे और जीतेंगे।
कि उनका संबंध डी गैंग से है और दूसरा 1992 बम ब्लास्ट धमाकों के एक आरोपी से उन्होंने जमीन को खरीदा और बेहद सस्ते दामों पर जमीन को खरीदा।
8 घंटे में नवाब मलिक बेनकाब।
Nawab Malik जिन्होंने बहुत बड़ा बयान दिया है कि उनको गिरफ्तार किया गया है, लेकिन वो डरने वाले नहीं।
अब इस गिरफ्तारी के बाद उन्होंने इस्तीफा देना चाहिए, यह महाराष्ट्र की परंपरा है।
महाराष्ट्र सरकार के मंत्री का महापाप।
यहाँ पर एक समय में मलिक परिवार किराए पर रहता था 2005 के पहले तक। 2005 में इन्होंने इस संपत्ति को खरीद लिया। मुंबई बम धमाकों का आरोपी है, उस व्यक्ति से इस जमीन को खरीदा।
डी कंपनी का राजदार नवाब। डी कंपनी बोले तो अंडरवर्ल्ड सरगना Dawood इब्राहिम का गैंग, और अब इसी गैंग से जुड़ गया है महाराष्ट्र की राजनीति में लगातार चर्चाओं में रहने वाले एनसीपी नेता और मंत्री Nawab Malik का। जी हां, आज 8 घंटे की पूछताछ के बाद प्रवर्तन निदेशालय यानी ईडी ने Nawab Malik को गिरफ्तार कर लिया है। और अब इस गिरफ्तारी के बाद सामने आई है Nawab Malik के महापाप की वो कहानी जिसने पूरे देश में फैला दी है Sansani. एक बेहद ही संगीन आरोप में गिरफ्तार होने के बाद विजयी भाव का प्रदर्शन करने वाले यह है एनसीपी नेता और महाराष्ट्र सरकार के मंत्री Nawab Malik. Nawab Malik को प्रवर्तन निदेशालय यानी कि ईडी ने अंडरवर्ल्ड सरगना Dawood इब्राहिम की डी कंपनी के साथ कनेक्शन और मनी लॉन्ड्रिंग के मामले में गिरफ्तार किया है। और अब इसी गिरफ्तारी पर Nawab Malik खिलखिला रहे हैं। ये तस्वीरें उस वक्त की हैं जब 8 घंटे की लंबी पूछताछ के बाद ईडी Nawab Malik को गिरफ्तार कर पेशी के लिए कोर्ट ले जा रही थी। तब तक बड़ी तादाद में एनसीपी के कार्यकर्ता भी ईडी ऑफिस के बाहर पहुंच चुके थे। और जैसे ही नवाब की नजर एनसीपी कार्यकर्ताओं पर पड़ी, वो झुकेंगे नहीं वाले अंदाज में हाथ हिलाकर हंसने लगे।
Nawab Malik मीडिया से बात करना चाहते थे, लेकिन ईडी अधिकारियों ने उन्हें यह मौका नहीं दिया। सफेद रंग की इनोवा गाड़ी में अधिकारी उन्हें लेकर सीधे कोर्ट की तरफ निकल गए और तब गाड़ी में बैठे बैठे नवाब ने जो कहा उसका सार यही था कि वो ना डरेंगे और ना ही झुकेंगे।
लेकिन डरेंगे नहीं, लड़ेंगे और जीतेंगे, लड़ेंगे और जीतेंगे, लड़ेंगे और।
एनसीपी नेता और महाराष्ट्र सरकार के मंत्री Nawab Malik को आज ईडी ने जिन आरोपों में गिरफ्तार किया है, उस कहानी की एक झलक कुछ महीने पहले ही सामने आ गई थी। तब Nawab Malik के बारे में यह सनसनीखेज खुलासा किया था महाराष्ट्र के पूर्व मुख्यमंत्री देवेंद्र फडणवीस ने। और आज ईडी ने 8 घंटे की पूछताछ के बाद उन आरोपों पर लगा दी है अपनी मोहर।
मैं जो बताने वाला हूं, ना तो वो सलीम जावेद की स्टोरी है, ना ही वो किसी इंटरवल के बाद की पिक्चर है।
करीब 3 महीने पहले महाराष्ट्र सरकार के पूर्व मुख्यमंत्री देवेंद्र फडणवीस ने Nawab Malik पर संगीन आरोप लगाते हुए जिस कहानी का खुलासा किया था, Nawab Malik की गिरफ्तारी उसी कहानी का क्लाइमैक्स है। नवाब अंडरवर्ल्ड सरगना Dawood इब्राहिम के गैंग के साथ कनेक्शन और मनी लॉन्ड्रिंग के मामले में ईडी के रडार पर थे और इसी मामले की तह तक पहुंचने के लिए आज सुबह तड़के करीब 4:30 बजे ईडी की टीम Nawab Malik के घर पहुंची थी। तब नवाब सो रहे थे। ईडी अधिकारियों ने Nawab Malik को उठाया और फिर पूछताछ के लिए उन्हें अपने साथ लेकर ईडी दफ्तर की ओर निकल पड़ी।
करीब 5 बजे ईडी के अधिकारी Nawab Malik के कार्यालय पहुंचे और वहां जाने के बाद कुछ पूछताछ की, बातचीत की और फिर Nawab Malik से कहा गया कि वो जांच में सहयोग करें और उनके साथ ईडी कार्यालय आए और फिर उन्हें ईडी के कार्यालय लाया गया और यहां पर तब से लेकर उनसे लगातार पूछताछ जारी है।
ईडी की टीम सुबह 7:47 पर Nawab Malik को लेकर ईडी कार्यालय पहुंची। 7:45 बजे से 3:05 तक ईडी अधिकारियों ने उनसे कई सवाल पूछे और फिर Nawab Malik को गिरफ्तार कर लिया गया। गिरफ्तारी की यह खबर जैसी ही उनके समर्थकों तक पहुंची, कोहराम मच गया।
हमसे डरती है, ईडी को आगे करती है, भाजपा हमसे डरती है, ईडी को आगे करती है।
भाजपा सरकार मुर्दाबाद, राष्ट्रवादी जिंदाबाद।
मैं इस वक्त ईडी दफ्तर के बाहर मौजूद हूं और यहां पर आप देख सकते हैं कि ये तमाम एनसीपी के कार्यकर्ता हैं जो आज सुबह से ही यहां पर जुटे हुए थे। जब से ये खबर आई कि नवाब मलिक को ईडी के अधिकारी लेकर आए हैं पूछताछ के लिए, लगातार ये यहाँ पर बैठकर धरना प्रदर्शन कर रहे हैं, केंद्र सरकार के विरोध में नारे लगा रहे हैं।
Nawab Malik की गिरफ्तारी के बाद उनकी पार्टी के नेता और समर्थक इसे सियासी बदले की कार्रवाई बता रहे हैं, जबकि नवाब पर आरोप है कि उन्होंने मुंबई धमाकों के आरोपी से करोड़ों की जमीन कौड़ियों के भाव में खरीदी और इसके लिए गैर कानूनी तरीके अपनाए।
कुछ दिनों पहले एनफोर्समेंट डायरेक्टरेट ने Dawood इब्राहिम और उससे जुड़े लोगों के खिलाफ मनी लॉन्ड्रिंग का मामला दर्ज किया था और इसी मामले में Dawood इब्राहिम के भाई इकबाल कास्कर को गिरफ्तार भी किया है कि इकबाल कास्कर ने अपने बयान में किसी ज़मीन के परचेसिंग को लेकर एक बात कही है जिसमें Nawab Malik का नाम सामने आ रहा है। ईडी उसी को वेरीफाई कर रही है।
आरोपी के मुताबिक अंडरवर्ल्ड सरगना और मुंबई धमाकों के मास्टरमाइंड Dawood इब्राहिम से जुड़े एक शख्स की करीब 200 करोड़ की प्रॉपर्टी Nawab Malik के परिवार ने खरीदी है। यह प्रॉपर्टी जिन लोगों से खरीदी गई है वो Dawood की बहन हसीना पारकर के बेहद करीबी थे। ईडी के इन आरोपों की कड़ियों को जोड़ा जाए तो यह पूरा केस 3 महीने पीछे चला जाता है और देवेंद्र फडणवीस की उस प्रेस कॉन्फ्रेंस से जुड़ता है जिसमें उन्होंने Nawab Malik पर डी कंपनी से जमीन खरीदने के आरोप लगाए थे। तब देवेंद्र फडणवीस ने सिलसिलेवार ढंग से विवादित जमीन के खरीद फरोख्त के खेल का खुलासा किया था।
यानी सलीम पटेल और शाह वली खान ने मिलकर इस जमीन की बिक्री की है। बिक्री किसको की है? Solidus investments private limited. ये Solidus investment private limited company है Nawab Malik जी के परिवार की। 2019 में स्वयं Nawab Malik भी थे।
देवेंद्र फडणवीस के इन आरोपों के बाद से ही Nawab Malik और बीजेपी के बीच महाभारत शुरू हो गया था और अब ईडी की जांच और Nawab Malik की गिरफ्तारी के बाद यह मामला एक ऐसे मोड़ पर पहुंच गया है जिसने खड़े कर दिए हैं कई सवाल। Nawab Malik पर आरोप है कि उन्होंने जो जमीन खरीदी है वो डी कंपनी यानी कि Dawood इब्राहिम के गिरोह की है। हालांकि नवाब इन आरोपों से इनकार करते हैं। सफाई में वो क्या कहते हैं अब आप उसे भी समझ लीजिए। Nawab Malik पर आरोप है कि उन्होंने Dawood के गुर्गे सलीम पटेल और सरदार वली से जमीन ली। सफाई में नवाब कहते हैं कि जमीन की power of attorney Salim Patel के पास थी, लेकिन मालिक मुनीरा पटेल थी। नवाब पर आरोप है कि उन्होंने 200 करोड़ की संपत्ति 50 लाख में खरीदी। सफाई में नवाब कहते हैं नियमों के मुताबिक कीमत का भुगतान हुआ।
ऐसे में अब सवाल यह है कि अगर नवाब मलिक ने सब कुछ नियमों के मुताबिक किया तो फिर जमीन खरीद फरोख्त का यह मामला डी कंपनी से कैसे जुड़ गया? यह समझने के लिए जमीन बेचने वाले सलीम पटेल और सरदार वली के बारे में जानना बेहद जरूरी है। सबसे पहले आपको सलीम पटेल के बारे में बताते हैं। कौन है सलीम पटेल? सलीम पटेल Dawood की बहन हसीना पारकर का ड्राइवर था। हसीना पारकर ने पावर ऑफ अटॉर्नी सलीम को दी। सलीम के दस्तखत से जमीन Nawab Malik की कंपनी को बेची गई। और अब सुनिए Nawab Malik को जमीन का दूसरा हिस्सा बेचने वाले सरदार वली की कहानी। कौन है सरदार शाह वली? सरदार वली मुंबई धमाकों का गुनहगार है। सरदार वली को उम्र कैद हुई है और वो जेल में है। सरदार वली टाइगर मेमन का बेहद करीबी है। जानकारी के लिए हम आपको बता दें कि Nawab Malik ने कुर्ला की जो जमीन खरीदी है उसके कागजात में खरीद फरोख्त को लेकर सरदार शाह वली और सलीम पटेल का ही नाम है। मुंबई के कुर्ला में मौजूद इस जमीन की ग्राउंड रिपोर्ट लेने के लिए जब एबीपी न्यूज की टीम पहुंची तो जो जानकारी सामने आई उसकी कहानी चौंका देने वाली है।
मुंबई के कुर्ला इलाके का ये जो जमीन है ये लाल बहादुर शास्त्री LBS road के एकदम पास है और इतनी ज्यादा जब जमीन है यहाँ पर तो उसकी कीमत भी यहाँ काफी ज्यादा है। लेकिन देवेंद्र फडणवीस द्वारा यह दावा किया गया कि बेहद सस्ते दर पर इस जमीन को खरीदा गया और इस खरीद फरोख्त के दौरान अपने पावर का इस्तेमाल किया गया और कहीं न कहीं अपने संबंधों का इस्तेमाल किया गया, जिसको लेकर देवेंद्र फडणवीस ने बेहद गंभीर आरोप लगाए थे। हालांकि उस वक्त Nawab Malik ने अपना स्पष्टीकरण भी दिया था और कहा था कि उन्होंने लीगल तरीके से, कानूनी तरीके से इस जमीन को अपने नाम पर किया, जो उस वक्त का बाजार रेट था उस बाजार रेट से जमीन को खरीदा। और रही बात 1992 बम धमाकों के एक आरोपी से जमीन खरीदने की, तो जब उन्होंने यह जमीन खरीदी तब उसे कोर्ट ने दोषी नहीं ठहराया था। इस प्रकार का पक्ष Nawab Malik के परिवार की तरफ से आया था।
Nawab Malik इस जमीन के सौदे को पूरी तरह से कानूनी बताते हैं, लेकिन ईडी ने अपने अरेस्ट ऑर्डर में साफ साफ लिखा है कि Nawab Malik को मनी लॉन्ड्रिंग रोकथाम अधिनियम 2002 के प्रावधानों के तहत दंडनीय अपराध का दोषी पाया है, इसलिए उन्हें गिरफ्तार किया गया। Nawab Malik पर जो आरोप लगे हैं उसका सच क्या है, इसका फैसला तो अब अदालत ही करेगी, लेकिन केस के सियासी एंगल ने इसकी तपिश यूपी चुनाव तक पहुंचा दी है।
देखिए, भारतीय जनता पार्टी जिस समय घबराती है, इस तरह की एजेंसियों को सामने ला करके लोगों को अपमानित करती है, झूठे मुकदमे लगा करके जेल भेजती है। तो ये भारतीय जनता पार्टी के लोग कुछ भी कर सकते हैं, किसी को भी अपमानित कर सकते हैं।
इलेक्शन के दौरान इलेक्शन को मैनिपुलेट करने के लिए, वोटर्स को पोलराइज करने के लिए इस तरह के हथकंडे अपनाते हैं। पिछले 7.5 साल में जिन जिन विपक्ष के नेताओं के खिलाफ आपने इस तरह के एक्शंस लिए, उनमें से कितने नेताओं के खिलाफ आपने चार्जेस फाइल किए?
Nawab Malik के गिरफ्तारी के बाद बीजेपी के कार्यकर्ता जश्न मना रहे हैं और एनसीपी सड़क पर उतर आई है। वहीं कोर्ट में पेशी के बाद अदालत ने 3 मार्च तक Nawab Malik को ईडी की हिरासत में भेज दिया है।
जितने ज़्यादा इल्ज़ाम ये लगा रहे हैं उतनी ज़्यादा ताकत हमें मिल रही है। थोड़ा सा एक समय के लिए टूटने वाला ऐसा अनुभव हुआ जब मालूम पड़ा कि साहब को अरेस्ट कर लिया है और वहाँ से हम 10 मतलब ना एक 10 मीटर की दूरी पे थे, वहाँ से हम नहीं देख के हमको उधर कोर्ट जाके उनको देखने के लिए मतलब उनसे मिलना पड़ा। तो उनसे मिलने के बाद जो ताकत मिली ना, वो ताकत अभी और आगे दिख के आएगी। जैसे।
मुझे तो जहाँ तक इन्फॉर्मेशन है कि उन्होंने जितने भी चार्जेस लगाए हैं उसको प्रूफ करने के, मैंने कहा ना कि चार्जेस तो ये लगा देते हैं लेकिन प्रूफ करने का ओनस हमारे ऊपर आ जाता है। तो आने वाले दिनों में जब कभी भी कोर्ट में जाएंगे तो उसको वो प्रूफ करेंगे, क्योंकि ये ओरल आज जितना जो इन्होंने आर्ग्यूमेंट किया उसमें पूरा खुलासा किया है और तारीख दी गई है, तो आगे चल के उसके बाकायदा पूरा खुलासा सबके सामने लाया जाएगा।
Nawab Malik से अब ईडी 8 दिनों की रिमांड पर गहराई से पूछताछ करेगी। ये दिन Nawab Malik के लिए बेहद मुश्किल भरे होंगे, क्योंकि ईडी के पास ऐसे सवालों की लंबी फेहरिस्त है जिसका जवाब देना नवाब के लिए आसान नहीं होगा।
Nawab Malik जब यहाँ लाए जाएंगे तो इसके बाद 8 दिनों तक इसी ईडी के दफ्तर में उनके साथ में पूछताछ होने वाली है। 8 दिनों के बाद फिर से एनफोर्समेंट डायरेक्टरेट उन्हें अदालत के सामने, पीएमएलए कोर्ट के सामने पेश करेगा, जो कि एक डेजिग्नेटेड अदालत है इन धाराओं के तहत मामला चलाने के लिए। एक कमरा बतौर लॉकअप के तौर पर यहाँ इस्तेमाल किया जाता है, जिसमें पूछताछ के बाद में आरोपी को वहाँ भेज दिया जाता है, उस लॉकअप में उनको रखा जाता है और जब भी पूछताछ करनी होती है तो उस अधिकारी जो है उस आरोपी को अपने केबिन में अपने सामने बुलाते हैं, उससे पूछताछ करते हैं, उसका बयान दर्ज करते हैं और उसके बाद वापस से उसी लॉकअप वाली रूम में उस शख्स को भेज दिया जाता है। तो जो जानकारी मिल रही है Nawab Malik के लिए भी कुछ वैसा ही इंतजाम है।
कुछ महीने पहले जब ड्रग्स मामले में शाहरुख खान के बेटे आर्यन खान को एनसीबी ने गिरफ्तार किया था, तो उस वक्त Nawab Malik ने एनसीबी अधिकारी समीर वानखेड़े के खिलाफ मोर्चा खोल लिया था। लेकिन अब नवाब खुद Dawood की डी कंपनी से कनेक्शन और मनी लॉन्ड्रिंग के संगीन आरोपों से घिर गए हैं। सच क्या है यह हर कोई जानना चाहता है। ऐसे में 8 दिनों की रिमांड में Nawab Malik से पूछताछ के बाद ईडी क्या खुलासे करती है, इस पर बनी रहेगी हमारी नजर। आज की Sansani में बस इतना ही। आप रहिएगा होशियार। सन्नाटे को चीरती Sansani कल फिर देगी दस्तक आपकी दहलीज पर।
ABP news आपको रखे आगे।